नमस्कार मित्रों, आप लोगों का मेरा चैनल Mystery Of Success पर बहुत बहुत स्वागत है। तो मित्रों, कल मैंने बताया था कि कल्पना शक्ति, जिसको विजुअलाइजेशन बोला जाता है, उस पर हम चर्चा किए थे। और हो सकता है कि बहुत से लोग सोचते होंगे कि क्या है नहीं है, तो यह एक ऐसा अध्याय है जो आपको अभी भी मंजिल तक पहुंचा सकता है, बशर्ते आपको इसमें कुछ खुद को परिवर्तन करना पड़ेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं कि विजुअलाइजेशन जो हम करेंगे वो कैसे करेंगे। परिस्थिति जैसा भी हो, यदि उसी स्वरूप में सतत देखने में आती है तो मनुष्य की रातों की नींद गायब हो जाती है। इसीलिए कुछ ज़्यादा ही वास्तविकतावादी लोग अधिकतर निराशा में जीवन जीने लगते हैं। समझने की कोशिश कीजिए। इस पुस्तक को मैंने मंगाया है और वो ज्ञान मैं आपको इस सोशल मीडिया के माध्यम से दे रहा हूँ। अतः यदि स्वयं को स्थिति की वास्तविकता का बार-बार अनुभव कराते रहोगे तो वास्तविकता जैसे ही जैसी है वैसी ही रहेगी। वास्तविकता को यदि बदलना हो तो कुछ कल्पनाशील बने। यह पुस्तक आपकी कल्पना शक्ति को वैज्ञानिक ढंग से उभार कर आपको अपनी जिंदगी में नवीन संजोगों का सृजन करना सिखाती है। यही है। <clears throat> तो इस पर बने रहें और पूरा वीडियो देखने का कोशिश करें ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। कहता है ना वो कि नीम हकीम खतरे जान, आधा अधूरा सुन लिए बस, नहीं आप इधर का रहें नहीं उधर का रहें, इसलिए पूरी चीज़ को सुनें। तो अध्याय पहला हम शुरुआत करते हैं। क्या है कि क्या हम स्वयं अपने भाग्य विधाता हैं? आखिर मनुष्य बोलता है कि मेरा भाग्य में ये नहीं है वो नहीं है, ऐसा क्यों है? भाग्य तो उसका भी है जिसका हाथ नहीं है, जिसका पैर नहीं है, जिसका आंख नहीं है। आपके पास तो सब कुछ है।
फिर भी चलिए आगे बढ़ते हैं। वास्तव में आपको चाहिए क्या? क्या आपको अकूत संपत्ति चाहिए, सुरक्षित नौकरी चाहिए, शानदार बंगला चाहिए? क्या आपको आरामदायक कार चाहिए, अपने खेतों में भरपूर फसल चाहिए, अपने व्यापार में उन्नति चाहिए, अपने परिवार का सहयोग चाहिए, योग्य जीवन साथी चाहिए, कसा हुआ बलिष्ठ शरीर चाहिए? क्या आपको परीक्षा में अधिक अंक चाहिए, अमेरिका या यूरोप का वीज़ा चाहिए? क्या वीज़ा चाहिए? क्या आपको कोई खास डिग्री चाहिए, खुद की सच्ची पहचान चाहिए, ईश्वर के चरणों में भक्ति चाहिए? क्या आपको आध्यात्मिक उन्नति चाहिए, सफलता, सुख और शांति चाहिए? यदि इसमें से कोई एक या सभी चाहिए तो एक जबरदस्त अनुभूति के लिए तैयार हो जाइए। आपको बदलाव करना है अपने आप में, आप ये चीज कर सकते हैं, बशर्ते आपको अंदर से जागना पड़ेगा, अंदर से, बाहर से नहीं। क्योंकि जब आप इस पुस्तक को पढ़ने का काम पूरा कर लेंगे तब आप अपनी जिंदगी में जो कुछ चाहिए उसे प्राप्त करने का श्रेष्ठ मार्ग तलाश कर चुके होंगे। ये चीज है। यह मार्ग अन्य सभी मार्गों से अलग है। रास्ते तो बहुत हैं, लेकिन यह रास्ता सभी रास्तों से अलग है। कारण यह है कि इसका आपकी शिक्षा से कोई संबंध नहीं है और नहीं तुम्हारे धर्म से कोई संबंध है। इतना ही नहीं, आपके भाग्य के साथ भी इसका कोई संबंध नहीं है। यह मार्ग ऐसा है जिसे आप आसानी से अपना सकते हैं। दोस्तों, वीडियो लंबा जरूर होगा, लेकिन यह ज्ञान आपको कहीं दूसरा वीडियो में नहीं मिलेगा। आप मूवी देखने में दो घंटे लगाते हैं, क्या अपना लाइफ सुधारने के लिए, अपना जीवन सुधारने के लिए, अपना बाल बच्चों का भविष्य सुधारने के लिए आप 10 से 15 मिनट नहीं दे सकते हैं? सोचिए, अपने व्यक्तित्व की जिन बातों के ऊपर आपका सीधा सीधा और पूर्ण अधिकार, उन बातों के विषय में ही इस पुस्तक में लिखा गया है। इसीलिए तो हम विश्वासपूर्वक यह कह सकते हैं कि इस पुस्तक में दिखाए गए तरीके से आप काम करेंगे तो स्वामी विवेकानंद द्वारा दिए गए सूत्र को वास्तव में सत्य प्रमाणित कर सकते हैं। स्वामी विवेकानंद जी ने जो हम सबों को देके गया सूत्र, क्या हम लोगों ने कभी उसे अपना जीवन में अप्लाई करने का कोशिश किया? नहीं किया। तो इस पुस्तक में उसे अप्लाई करने का भी तरीका बताया है कि आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे। स्वामी विवेकानंद ने कहा था, आप स्वयं अपने भाग्य के विधाता हैं। यह पुस्तक पढ़ने के बाद आप भी कहेंगे कि कि सत्य बात है, मैं ही मेरे भाग्य का विधाता हूँ। किसी को दोष देना छोड़ देंगे।
क्योंकि दोष देना तो आसान होता है। अगर आपका कर्तव्य है, आप अपना कर्तव्य को निर्वहन सही तरीका से नहीं कर पाते हैं तो आप किसी न किसी को दोषी ठहराते हैं, अपना दोष दूसरे के ऊपर देते हैं। ये चीज़ भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है कि आप वो चीज़ ना करें, अपना दोषी खुद अपने ऊपर लें। सूक्ष्म हकीकत, ठोस हकीकत, ये देखिए इस चीज़ पर चर्चा करते हैं। आज दोस्तों लगभग वीडियो 10 से 15 मिनट बन सकता है, लेकिन आप इसे छोड़िएगा नहीं। अगर फुर्सत नहीं मिलता है आपको, दिन में कहीं काम करने जाते हैं, कहीं ड्यूटी करते हैं, तो आप जब भी फुर्सत हो तभी देखें इस चीज़ को। कोई भी मकान वास्तविक भूमि पर आकार लेने के पहले उसके मालिक के मन में आकार बना लेता है। मकान मालिक अपने आर्किटेक्ट के साथ मिलकर मन में रहे मकान के विचार को कोरे कागज पर उतारता है। आर्किटेक्ट की मदद से इसमें महत्वपूर्ण विशेषताएं आकार लेती है। इसके बाद में स्ट्रक्चरल डिजाइनर की मदद से स्ट्रक्चर की डिजाइन तैयार की जाती है। सिविल इंजीनियर इस डिजाइन के अनुसार मकान का वास्तविक आकार व रूप देने का कार्य शुरू करता है और फिर कारा, कारागिर या कारीगर बोले और मजदूरों के सहयोग से आखिर में धरती पर मकान वास्तविक आकार धारण करता है। ठीक उसी तरह से हम लोगों को भी कल्पना शक्ति को बढ़ा करके, उसे अप्लाई करके, अपने जीवन में उपयोग करके हम लोग उसे हासिल कर सकते हैं, बशर्ते हम लोगों को मेहनत करने की जरूरत है। मन का सूक्ष्म रूप वाला मकान धरती पर वास्तविक आकार लेता है। मानसिक मकान भौतिक मकान बनता है। इस संपूर्ण प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण यदि कुछ है तो वह है मालिक के मन में अपने स्वयं के मकान के विषय में बने रचे विचार। मालिक आप, अपना मालिक आप खुद हैं, कोई दूसरा नहीं है आपका मालिक। तो आप जिस तरह से तैयार करेंगे अपना कल्पना को, आप उसी तरह से हासिल करेंगे। आपको सिर्फ उसमें जरूरत है उसको फॉलो करने का, वो कैसे हासिल होगा उस चीज को जानने का। जिंदगी में भी ऐसा ही होता है। आज की अपनी भौतिक दुनिया अपने मानसिक चित्रों व विचारों का ही परिणाम है। जिंदगी में भी ऐसा ही होता है। आज की जो अपनी दुनिया है वह अपने मानसिक विचारों चित्रों का परिणाम है। अपनी जिंदगी के विषय में हमारे मन में मन ने जाने अनजाने जो विचार या चित्र खड़े किए हैं, वैसी ही जिंदगी हम भी जी रहे हैं। सोचने वाली बात है। यदि आपको अपनी भौतिक दुनिया बदलनी है तो जिंदगी के विषय में मन में जो विचार है, जो चित्र है, उन्हें बदलना पड़ेगा। आप जैसे चाहते हैं उस तरह से आपको करने का कोशिश करना चाहिए, तभी होगा। अपनी मानसिक दुनिया में सुख और समृद्धि के नए चित्र तैयार करना आपके हाथ में है। यह सब कैसे हो सकता है, यह विचार छोड़ें। यह पुस्तक इसीलिए है।
मानसिक दुनिया में जो सूक्ष्म रूप से सृजित होता है, भौतिक दुनिया में वही स्थूल रूप में सृजित होता है। दोस्तों, आपका दिमाग में जो कल्पना होगा, जो निर्माण होगा, वही चीज़ आपका रियल लाइफ में भी होगा। नहीं तो आप इस चीज़ को अपना सकते हैं इस तरह से कि आप रात को सोते समय जो भी चीज़ सोचते हैं ज़्यादा, रात में स्वप्न भी आपको वही चीज़ का आता है। सत्य है, इस चीज़ को मानना पड़ेगा। धन्यवाद दोस्तों, आप लोगों ने अगर ऐसे ही मुझे सपोर्ट किया तो मैं प्रतिदिन कुछ न कुछ जैसे भी होगा मैं आप लोगों के लिए नई नई चीज़ लेकर के आता रहूँगा। यानी कहा जा सकता है कि मैं भी व्यस्त रहता हूँ अपने कामों में, किसी से कोई मतलब नहीं है, जिससे मतलब है उससे बात करना है। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो 10 मिनट की हो चुकी है, अब हम इसको क्लोज करते हैं। Thank you.